Hello guys, what's up? I hope you are doing fine. This is me Mir Waheed and today I will teach you the remaining part of your syllabus, that is the Peninsular India. हम start करेंगे, but before starting Peninsular India मैं आपको एक important कुछ बताने वाला हूँ अभी। वो क्या है, वो रिलेटेड टू आज एक नोटिफिकेशन आई है जो कि JKSSB ने जो पोस्ट निकाले थे उसका कैलेंडर आ गया है। जो उन्होंने दो महीने पहले टेंटेटिव डेट दिया था उसी डेट के ऊपर ये एग्ज़ाम ले रहे हैं। मतलब ये है कि इनका टाइम जो है वो फिक्स टाइम है, फास्ट रिक्रूटमेंट है, एग्ज़ाम ये टाइम पे कॉल ले लेंगे, वो अच्छी बात है अगर एग्ज़ाम को टाइम पे लिया जाएगा। उससे क्या होगा, आपको आपको बाकी एग्जाम्स के लिए भी तैयारी करने में टाइम लगेगा। आपका जो है कंटिन्यूस दो तीन एग्जाम्स को बैक टू बैक दे दोगे तो सिलेक्शन कोई किसी न किसी में हो जाएगी। अब इन दो मंथ्स में करना क्या है, आपको कहीं कोई भी लेक्चर सुनने की ज़रूरत नहीं है। जितना भी आपने कवर किया है इसको रिवाइज करते जाओ, एक ही चैनल को फॉलो करो, जो भी आपको मर्जी है, जहां से भी आपको पढ़ना है, लेकिन एक ही चैनल को फॉलो करो। एक टॉपिक जो है एक ही चैनल से देखो, टाइम वेस्ट करना नहीं है क्योंकि टाइम लिमिटेड है, लिमिटेड है, लिमिटेड है। ज्योग्राफी में पूरा कवर करके दूंगा, ये मेरा प्रॉमिस है अच्छे से, सो that आपको कहीं पर पढ़ने की ज़रूरत नहीं, किसी बुक से भी नहीं, सिर्फ पीडीएफ पढ़ते जाओ जो मैं पढ़ा रहा हूँ लेक्चर, और एमसीक्यू लगाते जाओ, सभी निकल जाएगा। हिस्ट्री कहीं और पर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जो इकोनॉमिक्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, कहीं और पर इन्वायरमेंट पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आर्ट एंड कल्चर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जितना भी जीएस का पोर्शन वो मैं करा दूंगा, वो मैं मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ, ठीक है। बस सर सेहत ठीक रहना चाहिए, बस वो एक कंडीशन है, बाकी सब कुछ बोलते हैं ना कि जब भी क्या होता है सेहत है तो फिर जहाँ है तो वही मतलब समझो आप, जब सेहत ठीक रहेगी तो सब कुछ हो जाएगा, जान है तो जहान जिसको बोलते हैं। उसके बाद जो है आपका साइंस वाला पोर्शन, साइंस में करूंगा स्टार्ट, लेकिन अभी नहीं, जब तक मेरा geography art and culture cover नहीं होगा तब तक मैं साइंस स्टार्ट नहीं करूंगा। लेकिन साइंस में आपको फुल फ्लेज्ड तरीके से करवाऊंगा, फिजिक्स भी आ, उसमें देखता हूँ, केमिस्ट्री शायद सर करवा रहे हैं आपको, बायो भी आपको अच्छे तरीके से करवाऊंगा। उससे क्या होगा, आपको आपके जो भी मैं पढ़ाऊंगा वहीं से क्वेश्चन आ जाएंगे। अरे बस, क्योंकि फिजिक्स पर मेरा पूरा ये एक्सपीरियंस है, फिजिक्स को किस तरीके से आप लोगों को पढ़ना है, क्या क्या चीज़ें याद रखनी है, ठीक है ना। और बायो भी पढ़ाऊंगा मैं आपको अच्छे से, जिससे आपको क्वेश्चंस बनेंगे, दस के दस आ जाएंगे, जो भी आ जाएगा उनमें से, ठीक है। बाकी आप सिर्फ ट्रस्ट रखो और पेशेंस रखो। दूसरी बात, मैं पेस रखूंगा, पेस इन द सेंस मैं आप बहुत तेज चलने वाला हूँ, टाइम कम है, लिमिटेड टाइम है, वैसे तो हो जाएगा सिलेबस कवर, लेकिन मैं जानबूझकर अब पेस ले लूंगा इसको, सो that मुझे चीज़ों को रिवाइज भी करवाना है आपको, इसलिए मैं चलूंगा, ठीक है। एक ही लेक्चर देखो, एक ही चैनल पे, एक ही चैनल पे एक ही लेक्चर देखो, ये नहीं कि एक लेक्चर सेम टॉपिक का लेक्चर तीन जगह पर देखो, वो टाइम वेस्ट मत करो। दूसरी तीसरी बात यह है कि आप जो पढ़ते हो एक आवर, आधा आधा घंटा उसको पढ़ो और एक आवर उसके एमसीक्यू लगा लो। नेक्स्ट सब्जेक्ट आधा घंटा पढ़ना है, हाफ एन आवर पढ़ना है, फोर्टी फाइव मिनट्स एमसीक्यू लगा लो, हाफ एन आवर पढ़ना है, forty five forty five minutes MCQ लगा लो। जितना एमसीक्यू लगाओगे उतने आपकी प्रैक्टिस हो जाएगा, उतना आपका माइंड उसी तरीके से जो है काम करना शुरू कर देगा। कोशिश करो जो भी आपने नोट्स बनाए हैं ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करो, जितना रिवाइज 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 करोगे उतना आपको क्वालिफाई हो जाएगा। फिर चौथी बात जो है, जो फाइनल में कहने वाला हूँ, अब अंडरग्राउंड हो जाओ। अंडरग्राउंड इन द सेंस कि किसी को बताओ ही मत आप कर क्या रहे हो, कहाँ हो कहाँ नहीं हो। फ़ोन को कंप्लीट बंद रखो, इवन के पूरा फ़ोन खोलो ही मत आप। बस जिस टाइम लेक्चर होगा, लेक्चर के टाइम पे फ़ोन खोल लिया, नेट को ऑन कर दिया, देख लिया उस पर, बस बात खत्म। बाकी सिर्फ आप बुक्स के साथ रहो, इंटरनेट का यूज़ मत करो, वो आपको टाइम वेस्ट करवाएगा। आप तो पढ़ रहे हो, थोड़ा सा बोलो चलो फेसबुक पे जाएंगे, पाँच मिनट के बदले एक एक आवर हो जाएगा, आपकी एनर्जी तब तक खत्म हो जाएगा, आप अपना टाइम वेस्ट करोगे। ये टाइम दोबारा नहीं आएगा। दो मंथ्स के बाद आप बोलते हैं काश हमने ये किया होता, लेकिन उस टाइम फिर टाइम होगा नहीं। फिर आपको मैंने पहले बोला है, अगर इस बार निकल गया आप लोगों का तो निकल गया, नहीं निकल गया तो तीन साल वेट करना पड़ेगा और कुछ भी नहीं मिलेगा। स्टिल तीन साल के बाद कुछ भी पता नहीं है, फिर बहुत स्ट्रगल करनी पड़ेगी। अभी मैं बोल रहा हूँ, मैं आपको अलर्ट कर रहा हूँ कि पढ़ाई करो, अभी है टाइम। अब आप बोलोगे एग्जाम डिले हो गया कुछ, ये अच्छी बात है, एग्जाम टाइम पे हो रहा है, क्योंकि आपको भी पता चल गया नहीं फास्ट रिक्रूटमेंट है, इसका मतलब इसी साल के अंदर अंदर कम से कम आप तो ज्वाइन करोगे एसएसबी में। परमानेंट जॉब है, कोई निकालने वाला नहीं है, ग्रेड ग्रेड भी ठीक ठाक है और फाइनेंस फाइनेंस वाला पोस्ट है, खुद ही पता है आपको फाइनेंस में कितना मज़ा है। जाओगे बैठोगे अच्छे अच्छे ऑफिस में, फाइनेंस काम करोगे, ठीक है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ इसका फ़ायदा उठा लो, पढ़ो जितना पढ़ सकते हो। किसी को कुछ मत बोलो आप क्या पढ़ रहे हो, कोई ना फ्रेंड है ना कोई है। इन दो महीने में आपका कोई फ्रेंड नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है। कौन क्या पढ़ रहा है, कहाँ से एमसीक्यू कर रहा है, आपको उससे कोई मतलब ही नहीं है। आप अपना जो अपने पढ़ा उस पर ट्रस्ट रखो, उसको रिवाइज करो। क्या रिकैप्चुलेट जितना ज़्यादा करोगे, रिवाइज करो, ठीक है, रिव्यू करो, मॉक दे दो, वहाँ पर सभी चीज़ें चेक करो। कल मैं सेशन लेकर आऊँगा इसका, यूट्यूब पे मैं लाइव आ जाऊंगा, ठीक है, उस पर हम बात करेंगे। आपकी आवाज़ मेरे पास आज, आपकी आप आवाज़ मेरे सुन सकते हो। कल आपको जो फिर बोलना होगा आप चैट में बोल सकते हो, मैं आपको वहीं पर गाइड करूंगा किस तरीके से क्या करना है। असली मुझे आज ही करना था, बट समित सर को वो थोड़ा लेट आ गया, बहुत लेट आ गया, टाइम नहीं मिला उसको। यहाँ से मुझे भी टाइम नहीं मिलता, कल संडे है, वो देख लेगा, शाम तक वो सिस्टम को सेट करेगा, तो फिर हम कनेक्ट हो जाएंगे आप लोगों के साथ, ठीक है। चलो हम स्टार्ट करते हैं। I am presenting this lecture series through Triple S, one of the best platform for free education, having more than one lakh twenty three subscribers. So I suggest you to subscribe the channel, like the video and share this video to everyone so that everyone get will get benefit out of this, right. तो अब ये आप देख लेना इंडिया का पहला वर्जन क्या था इंडिपेंडेंस से पहले, क्या क्या कौन कौन से इसके पास प्रोविंसेस थे, ये आप देख लेना। यह मैं तो बताता लेकिन उसको बताने में टाइम लगेगा, आप खुद देख सकते हो, ठीक है। जो मैंने कल बताया था आपको, कल का जो मैंने आपको बताया था ज्योग्राफी का, वो मैंने बताया था। शायद मैं इस जो फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ, ये जो ही मैं कंप्लीट करूँगा, मतलब कौन सा वाला, एक दो दिन में, आज कल फिर परसों में शायद एक लेक्चर आपको एक आवर का लेकर आऊँगा आर्ट एंड कल्चर पे, क्योंकि आर्ट एंड कल्चर को लेकर चलना पड़ेगा सो that आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो मैंने आपको हिमालय के बारे में बोला था, नॉर्थ नॉर्थ हिमालय के बारे में आपको, सॉरी नॉर्थ इंडिया के बारे में आपको बताया था, मैंने हिमालय के बारे में बताया, मैंने आउटर भी बोला, मैंने मिडल भी बोला, मैंने इनर हिमालय के भी बोला, मैंने ट्रांस हिमालय के बारे में आपको डिटेल में बताया, मैंने इंपॉर्टेंट पासेस के बारे में भी आपको बताया हुआ है।
फुल फोकस रखो, रहो, कंसंट्रेट करो। मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं पेस ले लूंगा। अब फिर नहीं बोलना कि सर आप फास्ट जा रहे हो। अब आपको मेरे साथ एक कंपेटेबिलिटी होगी, आपको पता है मैं कैसे पढ़ा रहा हूँ, आपको सिर्फ मेरी बातों पे ध्यान रखना है। मैं क्या बोल रहा हूँ, किस पॉइंट पे कहाँ कितना मैं स्ट्रेस दे रहा हूँ। जिस पॉइंट में ज़्यादा स्ट्रेस दूंगा that means वो समझो कि वो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज हमें पढ़ना जो है, एक तो ये रेंज पढ़ने और हमें इंपॉर्टेंस ऑफ हिमालय के बारे में पढ़ना है। उसके बाद मैं मूव करूंगा पेनिनसुलर इंडिया की बात करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ से एक क्वेश्चन आपको बनता है, अगर आप देखोगे एमसीक्यू देखोगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखोगे, वहां पर आपको एक एमसीक्यू देखने को मिलेगा। इसमें हिमालयन रेंज जो है किसके किसके बीच में है। मैं आपको एक शॉर्ट में आपको बता दूं इसको किस तरीके से याद रखना है। मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, दूसरी लाइन ड्रॉ करूंगा, तीसरी लाइन ड्रॉ करूंगा, चौथी लाइन ड्रॉ करूंगा, पांचवी लाइन ड्रॉ करूंगा। ये आपको समझने में बिल्कुल आसान भाषा में आपको समझाता हूँ। अब यहाँ पर जो है ये एक ये इंडस है, ठीक है, कहाँ पर ये इंडस है, ये इंडस रिवर हो गया सपोज, या इंडस, हाँ ये इंडस हो गया। यहाँ पर आप याद रखो इसको बोलते हैं हम सतलुज। मैं एक और लाइन ड्रा करता हूँ, इसको लिखता हूँ मैं काली, के एल आई काली। मैं फोर्थ को ये ड्रा कर रहा हूँ, इसको बोलते हैं मैं तिस्ता। मैं एक और को ड्रा करता हूँ, इसको बोलते हैं मैं दिहांग, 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 याद रखो दिहांग। ये आपको समझ में आया? इसका मतलब मैंने इंडस, सतलुज, काली, तिस्ता और दिहांग जो है इनको मैंने ड्रॉ किया। अब इनके बीच में कौन सा हिमालय प्रेजेंट है, इनके बीच बीच में वो उसको हम देखते हैं। सबसे पहले पंजाब हिमालय की बात करेंगे तो पंजाब हिमालय जो है वो किसके बीच में, इंडस और सतलुज के बीच में। क्वेश्चन पूछा गया है, देख लेना एमसीक्यू पे, इसको टिक करना है। क्वेश्चन पूछा जाएगा Punjab Himalaya lies between Indus and Sutlej, lies between Sutlej and Indus. ये वो भी वही है, इंडस और सतलुज बोलो या सतलुज और इंडस एक ही बोला जाता है। इंडस और काली, काली और तिस्ता आपको आइडेंटिफाई करना। तो इसका मतलब यहाँ पर इंडस और सतलुज के बीच में क्या आपको बोल रहे हैं, इंडस और सतलुज के बीच में क्या है, पंजाब हिमालय। आगे चलेंगे फिर यहाँ पर क्या है, सतलुज और काली, यहाँ पर सतलुज और काली, इसके बीच में क्या आपको बोलना है, कुमाऊं हिमालय। पूछा गया है सीडीएस के क्वेश्चन में ये पूछा गया था, एसएससी के क्वेश्चन में पूछा गया था। इसका मतलब आपको ये टिप्स पे याद रखना है। एक और है जिसको बोला जाता है ए, क्या बोलते हैं इसको, नेपाल हिमालय। आपको बोला नेपाल हिमालय जो वो काली और तिस्ता के बीच में है, काली और तिस्ता के बीच में। एक और हिमालय जिसको बोला जाता है आसाम हिमालय, और वो आसाम हिमालय कहाँ पर आपको बोला तिस्ता और दिहांग के बीच में है। ये हिमालय के कुछ पार्ट्स हैं जो कि किस किस के बीच में है वो आपने देखा है। अब ये लेंथ जो है, लेंथ आपको याद नहीं रखनी, इसको क्रॉस करो, इसको याद याद नहीं रखना है। जहां पर मैं ज़्यादा ध्यान देता हूँ, आप जब आप इसको जब अपने नोट्स पे डालोगे ना, आप यही फॉर्मेट लिखो, इसको ये वाले डायग्राम बना लो, अब आपका काम हो जाएगा। आपको विजुअलाइज, आप विजुअलाइज करके इन चीज़ों को समझ आराम से याद रहेगा। इसमें बहुत सारी चीज़ें याद रखनी है, ठीक है, याद रखना बहुत ज़रूरी है, मेमोराइजेशन यहाँ पर बहुत होना चाहिए, ठीक है। मैंने क्या बोला, पंजाब हिमालय, पंजाब हिमालय जो किसके बीच में, इंडस और सतलुज के बीच में, ठीक है। कम्यून जो है ये सतलुज और काली के बीच में, नेपाल जो है काली और तिस्ता के बीच में, आसाम जो है तिस्ता और दिहांग के बीच में, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो हम जा रहे हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, that is the importance of Himalaya. चलो हमने पढ़ा हिमालय, हिमालय क्या होते हैं, कौन कौन से रेंज से, कौन कौन से पासेस हैं, ये हमने देखा है। ट्रांस हिमालय क्या है, मिडल हिमालय क्या है, काराकोरम रेंज है, सब कुछ हमने जान लिया इन दो चार लेक्चर्स में। लेकिन अब हमें क्या जानना है, इंपॉर्टेंस ऑफ हिमालय क्या है, हिमालय की क्या इंपॉर्टेंस है।
ठीक है ना। वाई हिमालयाज आर इंपॉर्टेंट, मतलब ये बोला जाता है अगर हिमालय नहीं होता तो क्या होता, या अगर हिमालय है तो इससे क्या फायदा है हमें। देखो Himalayas form the natural and political boundary of India, definitely ये डिफरेंशिएट करता है बाकी कंट्री से इसको, ये एक पॉलिटिकल बाउंड्री क्रिएट करता है। जैसे आप देख सकते हो हिमालय का जो ये वाला साइड जो यहाँ पर क्या होता है आपको पता है, तिब्बत है, चाइना, इस साइड जो है ये है पूरा इंडिया है। इंडिया के नॉर्थ में क्या है, इंडिया के नॉर्थ में ही लाई करता है। तो सबसे पहला पॉइंट है हिमालय जो है ये ये क्या करता है, एक नेचुरल और पॉलिटिकल बाउंड्री क्रिएट करता है इंडिया और बाकी कंट्रीज के बीच में, नंबर फर्स्ट। नंबर सेकंड जो है, due to location of Himalayas the Indian subcontinent has been able to have been have its own identity from the Asian mainland. आपको पता है एशिया का, एशिया मेनलैंड जो है, ठीक है, एशिया से एशिया, इंडिया भी एशिया का ही पार्ट है, ठीक है, लेकिन हिमालय की वजह से क्या होता है, इंडिया की एक अलग सी आइडेंटिटी देखने को मिल रही है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। आ रही बात समझ, because of the presence of Himalayas जो इंडियन मेनलैंड जो है, सॉरी इंडियन सब कॉन्टिनेंट जो है, इसका क्या देखने को मिल रहा है, इसका एक अलग सी अपनी एक आइडेंटिटी देखने को मिलती है because of the presence of the Himalayas. आगे हम चलेंगे, इसमें हम जानेंगे जो हमारे पास क्या बोलते हैं इसको, क्लाइमेट की बात करेंगे। ये इसका इंपॉर्टेंट रोल जो है, it is it plays an important role in the determination of climate of India. India का क्लाइमेट क्या है वो हमें पता चल रहा है कि हिमालय से ही पता चल रहा है कि नॉर्थ इंडिया में हिमालय है, उस हिमालय की वजह से इंडिया का इंडिया का क्लाइमेट हम देखने को मिल रहा है किस टाइप का क्लाइमेट है। इसका मतलब due to the presence of Himalayas in the north, India का क्लाइमेट जो है that is the tropical monsoon climate. Tropical तो आपको पता है इंडिया ट्रॉपिकल रीजन में, इतना याद रखना, इंडिया लाई करता है ट्रॉपिकल रीजन में, लेकिन क्लाइमेट कौन सा है, ट्रॉपिकल मानसून क्लाइमेट। क्वेश्चन आएगा कि इंडिया का क्लाइमेट ट्रॉपिकल मानसून है due to the presence of, आपको बोलना है हिमालयाज इन द नॉर्थ, इतना आपको याद रहे हिमालयाज इन द नॉर्थ, क्योंकि इंडिया के नॉर्थ वाले पार्ट में हिमालयाज प्रेजेंट है, ना कि साउथ में। अब ये कैसे रोल करते हैं, जैसे आप जम्मू एंड कश्मीर में स्नो देखते हो, हिमाचल प्रदेश में स्नो देखते हो, हिमालय के ऊपर स्नो देखते हो, ठीक है, जो इंडिया के नॉर्दर्न पार्ट्स में आप स्नो देखते हो, ये हिमालय के ही वजह से होता है। अगर आप देखोगे, जब आप मैं पढ़ाऊंगा आपको क्लाइमेट में, जब आपको पता साउथ वेस्ट मानसून, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट मानसून मुझे आपको पढ़ाना ही है, ठीक है, रिट्रीटिंग ऑफ मानसून क्या होता है, ठीक है, क्लाउड बर्स्ट के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है, तो ये सब कुछ हम जानेंगे उसमें उसमें हमें मेजर रोल हिमालय का ही देखना है। तो यहाँ पर इतना आपको याद रखना, it obstruct the way the cold polar winds as a result of the Indian subcontinent is saved from the polar waves. Himalayas are also very important in Indian agriculture, for Indian agriculture which is mostly dependent on the rains. यहाँ पर ध्यान से देखो, ये हिमालय जो है ये क्या करते हैं, ये कोल्ड वेव जो भी आ जाती है उनको क्या करता है, उनको एक ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करता है। जो भी आपको पता है वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस आ जाती है, फिर क्या होता है जब वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है कोल्ड वेव जनरेट होती है, कहाँ पर, क्या मेडिटेरेनियन सी में, वेस्ट वाला पार्ट जो है मेडिटेरेनियन सी में क्या होता है, वहाँ से कोल्ड वेव जनरेट होती है, वो कोल्ड में ये मेडिटेरेनियन सी है, कोल्ड वेव जनरेट होने के बाद कहाँ आ जाते हैं, इंडियन मेन लैंड पे आ जाते हैं और वो किसके साथ टकरा जाते हैं, वो टकरा जाते हैं हिमालयाज़ के साथ। और फिर आप देखते हो स्नोफॉल होता है यहाँ पर, यहाँ का विंटर का क्लाइमेट नॉर्थ इंडिया में कितना कोल्ड होता है, राइट। तो दैट मीन्स ये क्या करता है, कोल्ड वेव्स को क्या करता है, एक ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करता है जो कि विंड्स आती है हमारे पास। अब यहाँ पर जो होता है दूसरा, ये किसमें इंपॉर्टेंट रोल करता है, एग्रीकल्चर में इंपॉर्टेंट रोल होता है इसमें, क्योंकि इंडिया जो है, इंडियन एग्रीकल्चर जो है इस हिमालय की वजह से क्या होता है, रेनफॉल देखने को मिल रहा है। अगर आपने इस तरीके से देखोगे ये हिमालय है या माउंटेन्स है, यहाँ पर जब क्या होती है, जब यहाँ से वार्म एयर जो होता है वो राइज हो जाता है, राइज हो जाता है और किसके साथ टकरा जाता है, किसके साथ, इस माउंटेन्स के साथ चला जाता है, जिसको बोलते हैं ओरोग्राफिक रेनफॉल, ओरोग्राफिक रेनफॉल, ठीक है। ओरोग्राफिक रेनफॉल याद रखना, एक ऐसी जो हॉट एयर जो होता है वो राइज हो जाता है और एक जगह पर आ जाता है वो कोल्ड हो जाता है। जितना ऊपर ऊपर जाता है एटमॉस्फेयर में एयर, उतना वो एयर क्या हो जाता है, कूल हो जाता है। कूल होने के बाद क्या होता है, उसमें क्या बोलते हैं, एडाबैटिक कूलिंग होते हैं, हीट रिलीज हो जाते हैं, वो क्या होता है, वो कोल्ड बन जाता है। कोल्ड होने के बाद क्या हो जाता है, इसका वेट बढ़ने के बाद क्या हो जाता है, ये प्रिसेप्टेड बन के नीचे आ जाता है in the form of rain, in the form of snow हो जाता है। मतलब ये है कि जिसकी वजह से बारिश हो जाती है और वही बारिश हम किस लिए यूज़ करते हैं, फॉर एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए करते हैं। इनडायरेक्टली जो होता है हिमालय का मेन रोल होता है इंडियन एग्रीकल्चर में, आपको ये समझ आया होगा, ठीक है। ये हम देखेंगे क्योंकि यहाँ पर इंडिया का कला एग्रीकल्चर जो है रेन्स पे डिपेंड है, तो यहाँ पर हमें रेनफॉल भी देखने को मिलता है। Himalayas make the rivers perennial by continuous supply of water by melting of the snow. आपको पता है, मैंने आपको ग्लेशियर्स के बारे में बोला था कल, आपको जो हिमालयाज है, ट्रांस हिमालय की बात करें, नॉर्थ हिमालय की, सॉरी ग्रेट हिमालय की बात करें, ग्लेशियर्स देखने को मिल रहे हैं। वो ग्लेशियर्स क्या करते हैं, जब समर आता है ये ग्लेशियर्स मेल्ट हो जाते हैं, ठीक है। मेल्ट होने के बाद क्या हो जाता है, रिवर फ्लो होना शुरू हो जाता है। तो रिवर में पूरा साल पानी देखने को मिलता है, जिस पानी को हम फिर किस लिए यूज़ करते हैं, पीने के लिए यूज़ करते हैं, डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं, ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं, इंडस्ट्रीज़ के लिए यूज़ करते हैं, इरीगेशन पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं, हर एक पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं। क्वेश्चन है यहाँ पर कि पेरिनियल रिवर का मतलब क्या होता है। आपको बोलना है पेरिनियल रिवर एक ऐसा रिवर होता है जिसमें पूरा साल थ्रू आउट द ईयर क्या होता है, वाटर फ्लो करता है, उसको बोला जाता है पेरिनियल रिवर। ये because of the presence of जो हमारे पास ग्लेशियर्स होते हैं कहाँ पर, हिमालयाज में, उसके मेल्ट की वजह से हमें रिवर्स में twelve hour sorry twelve twelve months जो है पूरे साल पानी रहता है। दूसरा होता है सीजनल रिवर्स। ये हम पेनिनसुलर रिवर की जब हम बात करेंगे वो सीजनल रिवर्स होते हैं। एक आपके पास हिमालयन रिवर्स होते हैं और दूसरा होता है पेनिनसुलर रिवर्स। हिमालयन रिवर्स में आपको क्या देखना है, ये पेरिनियल होते हैं, ठीक है। और जो पेनिनसुलर रिवर्स होते हैं वो सीजनल होते हैं, क्योंकि जब मानसून हो जाएगा तभी वहां पर बारिश आ जाएगी। मानसून का मतलब ये होता है, सॉरी सीजनल रिवर्स का मतलब होता है एक पर्टिकुलर सीजन में आपको उन रिवर्स में पानी देखने को मिलेगा, अदरवाइज पूरे साल में देखने को नहीं मिलेगा। Himalayas make the rivers perennial by continuous supply of water by the melting of snow, ये आपको पता है।
यहाँ तक, राइट। आगे चलते हैं, ये इंपॉर्टेंस है, इसके एक एक पॉइंट आपको याद रखना है, क्योंकि क्वेश्चन आ जाएगा which of the following is true about Himalayas. क्या हिमालय जो होते हैं ये हेल्प करते हैं एग्रीकल्चर में? यस। हिमालय जो होते हैं क्लाइमेट का भी रोल है, हिमालय जो है रिवर्स को पेरेनियल बनाता है। अरे बात समझ, हिमालय जो है स्नोज मेल्ट हो जाते हैं। The Himalayan rivers brings large amount of sediments with them and hence resulting in the formation of fertile alluvial soil. मैंने आपको कल भी बोला था कि जो हिमालयाज हैं, ठीक है, हिमालयाज हैं वहाँ पर क्या होता है, सपोज जैसे स्नो क्या हो गया, स्नो मेल्ट हो गया, स्नो मेल्ट होने के बाद रिवर्स होना फ्लो हो जाते हैं और इसके साथ क्या होता है, अपने साथ सेडिमेंट्स लेकर आता है। वो सेडिमेंट्स कहाँ पर डिपॉजिट हो जाते हैं, इंडिया के Northern Plains में सेडिमेंट्स डिपॉजिट हो जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, हम एग्रीकल्चर यहाँ पर करते हैं। एलोवियल याद रखो, एलोवियल प्लेन्स बनना, एलोवियल सॉइल का याद रखना, एलोवियल सॉइल जो होता है, एलोवियल सॉइल का मतलब ये एक ऐसा सॉइल होता है जो कि क्या होता है, रिवर से बन जाता है। जब रिवर फ्लो करता है, रिवर क्या करता है, अपने साथ सेडिमेंट्स लेकर आता है, छोटे छोटे पार्टिकल्स लेकर आता है, ठीक है, उन, उन, उन पार्टिकल्स को क्या करते हैं, किसी जगह डिपॉजिट करता है, किसी एक जगह पर डिपॉजिट किया, और वहां पर जो सॉइल होती है उसको बोलते हैं एलोवियल सॉइल। ये याद रखना आपको, एलोवियल सॉइल का मतलब होता है वो सॉइल जो कि because of the river formation की वजह से। दूसरा आपके पास होता है <clears throat> दूसरा आपके पास होता है इओलियन, याद रखना A E O L I E N, question पूछा गया है, इओलियन सॉइल ये एक ऐसी सॉइल होती है जो विंड की वजह से बनती है, ये याद रखना, ये पॉइंट्स लिखो। उसके बाद एक और है ले, लेकुस्ट्राइन सॉइल। लेकुस्ट्राइन सॉइल का मतलब होता है जो लेक से बना होता है, याद रखो, जो लेक से बना होता है, ठीक है, <clears throat> lake से जो बना होता है। अरे बात समझ, याद रखना, एलोवियल जो होता है जो रिवर से बन जाता है, उसके बाद इओलियन रिवर जो होता है ये किसके विंड से बन जाता है, और लेकस्ट्राइन, लेकुस्ट्राइन जो लेक से बना होता है सॉइल जो है उसको बोलते हैं लेकुस्ट्राइन सॉइल, उसको नाम दिया जाता है, ठीक है। तो हिमालय से जो भी वाटर फ्लो हो जाता है वो सॉइल जो होता है उसको बोलते हैं, उसकी वजह से क्या बनता है, फर्टाइल एलुवियल प्लेन। और इस फर्टाइल एलुवियल प्लेन में आपको क्या देखने को मिलेगा, पॉपुलेशन ज़्यादा देखने को मिल रही है Northern Plains में, क्योंकि वहाँ पर सॉइल फर्टाइल है, वहाँ पर एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस कर सकते हैं, सर्वाइव कर सकते हैं। I hope यहाँ तक ये बात आपको समझ आई होगी। यहाँ पर हिमालयाज में अगर देखोगे, Himalayas have enormous potential for various metallic minerals like cobalt, nickel, zinc, copper, antimony, bismuth, ठीक है। The best quality of anthracite coal is also found in Kargil area. याद रखना हिमालयाज में बहुत सारे मेटेलिक मिनरल्स भी देखने को मिल रहा है। अब आपको याद नहीं रखना है कौन कौन से मेटेलिक मिनरल्स हैं, आपको सिर्फ इतना याद रखना है हिमालय जो है उसमें मेटेलिक मिनरल्स भी देखने को मिलता है हमें, पोटेंशियल वहाँ उसका पोटेंशियल है, वहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, मेटेलिक मिनरल। लेकिन एक आपको याद रखना है जो आपको साइंस में भी हेल्प करेगा कि सबसे बेस्ट क्वालिटी ऑफ कोल कौन सा होता है, आपको बोलना है एंथ्रासाइट होता है। कोल के डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं, जब मैं आपको पढ़ाऊंगा कोल के बारे में, अगर आप केमिस्ट्री अभी पढ़ रहे हो तो कोल आपने सर, सर ने आपको कोल पढ़ाया होगा, ठीक है। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन जब हम देखते हैं, ठीक है, जब आप कोल को माइनिंग करते हो, कोल के बारे में पढ़, पढ़ते हो, ठीक है, फॉसिल फ्यूल्स के बारे में पढ़ते हो, तो कोल जो होता है, कोल के डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं, उसका एक <coughs> फॉर्म जो है जिसको बोलते हैं एंथ्रासाइट, और ये होता है बेस्ट क्वालिटी ऑफ कोल। आपको ये भी पता करना है ऐसा कौन सा कोल है जिसमें कार्बन कंटेंट ज़्यादा होता है, वो भी आपको मैं एक होम मैं एक आपको असाइनमेंट दे रहा हूँ, होमवर्क दे रहा हूँ, आपको ये नेट पर सर्च करना है ऐसा कौन सा क्वालिटी ऑफ कोल, ऐसा कौन सा टाइप ऑफ कोल है जिसमें कार्बन कंटेंट सबसे ज़्यादा होता है। ये आपको एग्जाम में पूछा गया, that's why मुझे अभी याद आ रहा है, बस इतना अभी याद रखो, एंथ्रासाइट कोल जो है ये बेस्ट क्वालिटी ऑफ कोल माना जाता है। तीसरा आपको पता है हिमालयन रीजन में आप देख सकते हो लार्ज बायोडाइवर्सिटी देखने को मिला, प्लांट्स देखो, एनिमल्स देखो, वाइल्ड एनिमल्स वाइल्ड प्लांट्स देखने को मिलेगा, मेडिसिनल प्लांट्स भी देखने को मिल रहा है। मैंने आपको इकोलॉजी एनवायरनमेंट में वैसे पढ़ाया है बायोडाइवर्सिटी, तो यही लिखा है Himalayas also, Himalayas is also a large habitat for various animals, so this region is well known for the biological diversity. तो यहाँ पर आपको बहुत बायोडाइवर्सिटी देखने को मिल रहा है, हर किस्म के फॉरेस्ट देखने को मिलेगा। डेसिडुअस फॉरेस्ट की बात करेंगे, एवरग्रीन फॉरेस्ट की बात करेंगे, सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट की बात करेंगे, ठीक है, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट की बात करेंगे, टाइगा फॉरेस्ट की बात करेंगे। इसका मतलब डिफरेंट वेराइटीज ऑफ फॉरेस्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है, या एग्रीकल्चर सॉरी एनिमल्स देखने को मिल रहा है। इसका मतलब यहाँ पर जो बायोडाइवर्सिटी है बहुत जो है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी देखने को मिलता है। ये इंपॉर्टेंस थी हिमालय के, आपको ये पता होना चाहिए। अब आप बोलोगे सर यहाँ से क्वेश्चन आएगा, डेफिनेटली क्वेश्चन आ जाएगा, क्योंकि पूछ पूछेंगे वो क्वेश्चन, ठीक है। हमारा नेक्स्ट पार्ट जो हो गया start, that is the peninsular plateau. मैं पहले आपको मैप दिखाता हूं कि हम पेनिनसुलर में क्या पढ़ने वाले हैं। I will show you on the map. ये आप देख सकते हो पेनिनसुलर माउंटेन रेंज यहाँ पर पूरा है, ये हम डिस्कस करना है। ये पेनिनसुलर पार्ट में जितने भी माउंटेन्स हैं ये हमें देखना है। अगर आप देख सकते हैं पेनिनसुलर पार्ट में हमें क्या क्या पढ़ना है, ग्रेट इंडियन डेजर्ट पेनिनसुलर का ये पार्ट है। राजस्थान बांगर की बात करेंगे, अरा, अरावली रेंज की बात करेंगे, ठीक है, विंध्या रेंज की बात करेंगे, सतपुरा की बात करेंगे, मेकाला मेकाला रेंज की बात करेंगे, ये सभी हम इसमें देखना है। मैप्स पे ध्यान से देखो किस तरीके से ऑर्डर में है, ठीक है। ये ये तो जो बोल्ड लाइंस है ना, ये ब्लैक लाइंस है, ये वाली चीज आप देखो, अरावली, विंध्या, सतपुरा और मेकाला, ये हम सब कुछ देखेंगे, ठीक है। ये ये हो गया शायद, हाँ यही है। एक और देखेंगे, हाँ एक और चीज़ हमें देखना है, यहाँ पर भी देख सकते हैं, ये भी हिमालय सॉरी किसका पेनिनसुलर का ही पार्ट है। गिर रेंज की बात करेंगे, जो गिर फॉरेस्ट क्या गिर फॉरेस्ट गुजरात में है, वो भी हमें देखना है। यहाँ पर अजंता रेंज की बात करेंगे, ठीक है। उसके बाद आगे देखो आप बालाघाट रेंज की बात करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हो हरीश चंद्रा रेंज की बात है। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप इसको स्किप नहीं कर सकते। पहले मैं थोड़ा सा आपको आइडिया दे रहा हूँ, अदरवाइज हमें वहां से एक्चुअली पढ़ना है, लेकिन मैप से आपको अंदाजा लगेगा, ठीक है। पालकोंडा की बात करेंगे, ठीक है, ठीक है, वेलकोंडा की बात करेंगे, ये सब कुछ आपको पता होना। क्वेश्चन पूछा जाएगा कौन सा हिल जो है, कौन सा रेंज जो है, ये पेनिनसुलर इंडिया का रेंज है, आपको पता चलना चाहिए यहाँ पर। उसके बाद एक और है यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, सतमाला हिल्स की बात करेंगे, जो यहाँ ये एरो दिखाता है, ये सतमाला हिल्स है। उसके बाद एक और है यहाँ पर जिसको बोलते हैं गा गाविलगढ़ हिल्स की बात करेंगे, महा महादेव हिल्स की बात करेंगे, यहाँ पर कैमूर हिल्स की बात करेंगे, सोनपार हिल की बात करेंगे, ठीक है, मेलान हिल्स की बात करेंगे, रामगढ़ हिल्स की बात करेंगे, राजमा हिल्स की बात करेंगे, आपने सब कुछ सुना हो गए, गारजट हिल्स की बात करेंगे, ये सब कुछ आपको पूछा जाएगा, आपके सिलेबस में है, इसीलिए हमें ये पढ़ना है, ठीक है। नायग्रा हिल्स की बात करेंगे, ठीक है, यहाँ पर मालागिरी हिल्स की बात करेंगे, सब कुछ हम देखेंगे, ठीक है। ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट्स कहाँ पर मिलते हैं, नीलगिरी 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 हिल्स, वो भी हमें देखना है, ठीक है। और साउथ पेनिनसुलर की बात करेंगे, ये भी हमें देखना है यहाँ पर नीलगिरी हिल्स के बारे में, जहाँ पर जो होते हैं हमारे पास ईस्टर्न वेस्टर्न घाट जो होते हैं मीट जहाँ पर करते हैं, ये सब कुछ हम मैप्स के थ्रू हैं हम पढ़ेंगे। अब हम स्टार्ट क्या करने वाले हैं, that is the एक सेकंड कहाँ गया ये Peninsular Plateau. जो जो मैं पॉइंट हाईलाइट करूंगा उस पॉइंट को आपको याद रखना है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, ठीक है। एक दो बार रिवाइज करना है, ज्योग्राफी का वो टेंशन नहीं है, इसको दो बार रिवाइज करो ये पूरा दिमाग में बैठ जाता है। It is the peninsular, peninsula मैंने पहले ही बोला था, जब तीन साइड इंडिया का पानी है, यहाँ से भी पानी है अरबियन सी, यहाँ से पानी है Indian sorry Bay of Bengal, और इस साइड इंडियन ओशन है। जब तीन साइड से पानी है इसको पेनिनसुला बोलते हैं, और इसी को बोला जाता है Peninsular Plateau, जो कि एक प्लेटू है इंडिया में, पेनिनसुलर पार्ट है, इसको बोलते हैं Peninsular Plateau. सबसे पहला पार्ट है, it is the part of ancient Gondwana land and is a triangular shape. सबसे पहला आपको पता ही है कि Peninsular Plateau, पेनिनसुला जो है इंडिया का, उसका शेप क्या आपको बोलना है, इसका ट्रायंगुलर शेप है। सबसे पहला एमसीक्यू ये बनता है। ये एक एग्जाम में पूछा गया, मैं एनालिसिस कर रहा था प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के JKSSB में, वहां पर पूछा गया है कि इंडिया जो है Peninsular Plateau जो है ये किसका पार्ट है, आपको बोलना है एंशिएंट गोंडवाना का पार्ट है। क्वेश्चन डायरेक्टली सीधे पूछा गया किसका पार्ट है, क्या ये यूरेशिया का पार्ट है, क्या ये गोंडवाना का पार्ट है, क्या ये अंगारा लैंड का पार्ट है, ये सभी ऑप्शन थे। That is यहाँ पर आपको गोंडवाना लैंड। अब आप बोलोगे सर गोंडवाना लैंड क्या है, ये गोंडवाना लैंड मुझे यहाँ पर नहीं समझाना आपको, मुझे आपको समझाना है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, ठीक है। वेगनर की कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी होती है, उसको उसका पंद्रह मिनट लगेगा मुझे बताने में, बीच में बता दूंगा मैं आपको, उसको आपको पूरा समझ आएगा अंगारा लैंड, गोंडवाना लैंड, ये सब कुछ क्या है, ठीक है। नॉर्थ वाला साइड कौन सा है, साउथ वाला साइड कौन सा है। अभी आप इतना याद रखो जो मैं आपको बोल रहा हूँ, यहाँ से आप एक क्वेश्चन ले लो आप इसको Peninsular Plateau में, वो आप याद रखो। एक तो ये पार्ट होता है किसका, एंशिएंट गोंडवाना लैंड का, और दूसरा इसका शेप जो है that is triangular in shape, ठीक है। हाइट याद रखो या ना रखो कोई जरूरत नहीं है, लेकिन अब मैं बता देता हूं, अगर आपको मेमोरी है तो रखो याद। The average height is between 600 to 900 metre. इसका किसका Peninsular Plateau की बात कर रहा है, इस प्लेटू की बात करें, इसकी हाइट कितनी है आपको बोलना है, इसकी हाइट जो है कहीं पर 600, कहीं पर 900 और 600 से 900 के आसपास इसका रेंज है, ठीक है। It extends from alluvial plains of Uttar Pradesh, ये आपको याद रखना है कहां से कहां तक है, उत्तर प्रदेश, एलुवियल प्लेन्स उत्तर प्रदेश का, क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी एलुवियल प्लेन्स है, and Bihar toward south and encompasses the whole of peninsula. मतलब उत्तर यूपी और बिहार जो है, ठीक है, उत्तर प्रदेश से जो एलुवियल प्लेन्स यूपी के हैं और बिहार के, वहां से ये स्टार्ट होता है और कहां पर खत्म होता है, पूरा जो है साउथ इंडिया तक ये जाता है, जो भी पेनिनसुलर है आपका, ठीक है। And encompasses whole of the peninsula. Map में मैं दिखाता हूं तो आपको अंदाजा लगेगा।
मैप मैप मैप, हाँ यहाँ से ये देखो, ये पूरा पेनिनसुला का पार्ट है ना, तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर यूपी और बिहार, यहाँ पर यूपी और बिहार के जो प्लेन्स है, एलुवियल प्लेन्स, वहाँ से मैंने एक लाइन ड्रॉ की, फिर ये पूरा पोर्शन जो है ये आपका पेनिनसुलर इंडिया देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये क्वेश्चन पूछा जाएगा इसकी एक्सटेंशन कहाँ से, आपको बोलना है alluvial plains of Bihar and UP, और फिर ये किसको इनकम्पास करता है, किसको पूरा कवर कर लेता है, आपको बोलना है पूरा पेनिनसुला पार्ट को कवर कर लेता है। ये हम पेनिनसुलर इंडिया की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। एक बड़ा मैप ही था, ये तो नॉर्थ का हो गया, ठीक, चलो हाँ ठीक है, चलो हम देखते हैं। उसके बाद हम देखेंगे, ये तो हो गया मैप्स के थ्रू ही आपको ये समझना है सो that आप विजुअलाइज कर सकते हो चीज़ों को। अब इंपॉर्टेंट रीज सॉरी इंपॉर्टेंट रेंज जो है किसमें, पेनिनसुला में, ये आपको याद रखना है। जैसे मैंने काराकोरम बोला है, वो तो हिमालय का पार्ट है, वो ट्रांस हिमालय का पार्ट है, उसको यहाँ पर कुछ नहीं है, वो नॉर्थ इंडिया का पार्ट है। लेकिन जो है आपको सुनेगा सुनोगे अरावली, अरावली रेंज, आपको पता चलना चाहिए पेनिनसुला की बात कर रहा हम पेनिनसुलर इंडिया में है, अभी नीचे हम आ रहे हैं। The Aravalli range it is one of the oldest mountain range of the world. ये मैंने आपको परसों भी बोला आपको अरावली के बारे में, ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज पूरे वर्ल्ड में है, ठीक है। One of the one of the ये सिर्फ नहीं है यही एक, लेकिन ये है एक क्या है, mountain range, oldest mountain range world में, ठीक है। ये आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट बनाना है। क्वेश्चन है यहाँ पर किस पीरियड से बिलोंग करता है, आपको बोलना है pre Cambrian period, pre Cambrian period से बिलोंग करता है। And is about 700 metre long. इसकी लेंथ क्या है, किसकी, अरावली रेंज में बना रहा हूं इस तरीके से। अब यहां से यहां तक इसकी लेंथ में देखूंगा कितना है, 700 किलोमीटर इसकी लेंथ है, 700 किलोमीटर लॉन्ग है। It comprises with Appalachian mountains of USA, ठीक है। एक कंपेयर से इसको कंपैरिजन अगर किया जाता है, क्योंकि जब मैं वर्ल्ड ज्योग्राफी आपको पढ़ाना पढ़ाऊंगा, मुझे आपको पढ़ाना है एप्पलेशियन माउंटेन्स आपको पढ़ाना है, मुझे यूएसए के बारे में पढ़ाना है, मुझे चाइना के बारे में आपको पढ़ाना है, मुझे आपको साउथ अफ्रीका सॉरी अफ्रीका के बारे में पढ़ाना है, ठीक है। बहुत सारे माउंटेन्स होते हैं, उनके बारे में मुझे आपको पढ़ाना ही पड़ेगा। थार सॉरी सहारा डेजर्ट जो भी है वो सब कुछ हम वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ेंगे। बस इतना आपको याद रखना है। इसका कंपैरिजन आप किसके साथ कर सकते हो, आपको बोलना है एप्पलेशियन माउंटेन। क्वेश्चन पूछा जाएगा एप्पलेशियन माउंटेन किस कॉन्टिनेंट में, आपको बोलना है ये नॉर्थ अमेरिका के कॉन्टिनेंट में, लेकिन पूछा जाएगा किस स्टेट में, आपको बोलना है ये किस स्टेट में, आपको बोलना है यूएसए के स्टेट में है। कौन, Appalachian mountain. Aravallis are under the process of erosion. Aravalli जो होता है इसका अभी इरोजन देखने को मिल रहा है। इरोजन का मतलब होता है अगर ये माउंटेन है, अरावली रेंज है, ऐसे मैंने बना लिया तो क्या हो जाता है, सपोज बारिश पड़ती है तो वो क्या होता है, ये इरोड हो जाता है, ये सरफेस क्या हो जाएगा, ऐसे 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 निकल जाएगा। अभी तो इसकी डेप्थ इतनी है, लेकिन जब इरोड हो जाएगी इसको नीचे लेकर आएगा, इसका मतलब इसकी जो डेप्थ हो जाएगी ये ज़्यादा से ज़्यादा हो जाएगी, जितना इरोड हो जाएगा इतना इरोड हो जाएगा, ये जो होता है ये नीचे चला जाएगा। मतलब अगर अभी इसकी हाइट इतनी है, जैसे ये अभी इसकी हाइट इतनी है, ठीक है। अभी ध्यान से देखो, अब अभी इसकी हाइट इतनी है तो अब क्या हो जाएगा, इरोजन हो जाता, तो इसका हाइट जो है कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, इरोजन हो जाएगा, यहाँ से भी ये कम होता जाएगा, लेकिन इसकी डेप्थ जो है ये इसको नीचे नीचे ऐसे ऐसे लेकर जाएगा, इसको बोला जाए इरोजन। तो that means Aravalli question पूछा जाएगा, अरावली जो है किस प्रोसेस में, आपको बोलना process of erosion and are called as relict mountains. Question पूछा गया है अरावली इसको किस कैटेगरी में रखा जाएगा, आपको बोलना है रिलिक्ट माउंटेन्स के अंदर। फिर आप बोलोगे सर रिलिक्ट माउंटेन्स का मतलब क्या है, you have to से कि यहाँ पर प्रोसेस ऑफ इरोजन देखने को मिल रहा है। ये बात समझ में आ रही है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो यहाँ पर अरावली रेंज की जब हम बात करते हैं, यहाँ पर अरावली रेंज के बारे में बताएंगे कि ये एक रिलिक्ट माउंटेन्स है, that is यहाँ पर प्रोसेस ऑफ इरोजन हमें देखने को मिल रहा है। और इसी को बोला जाता है अरावली माउंटेन रेंज को ही, it is also known as museum of minerals. ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, यहाँ पर आप कोई चीज़ छोड़ ही नहीं सकते हो। इसको बोला जाता है म्यूजियम ऑफ मिनरल्स, ठीक है, because majority of minerals are found here. देखो आपको हिमालय में भी मिनरल्स देखने को मिलेगा, आपको पेनिनसुलर इंडिया में भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन मैक्सिमम जो है जो है आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, सबसे मेजॉरिटी ऑफ मिनरल्स कहाँ पर है, आपको बोलना है वो है कहाँ पर, वो अरावली रेंज में। इसलिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि म्यूजियम ऑफ मिनरल्स इसको बोला जाता है। क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है इसका एक्सटेंशन कहाँ से कहाँ तक है। अगर ये मैं अरावली रेंज तो बना रहा हूँ, ये मैंने अरावली रेंज तो बनाया है, लेकिन ये कहाँ से कहाँ तक है, किस स्टेट से स्टार्ट होता है और ये किस स्टेट में एंड हो जाता है, किस किस स्टेट के थ्रू पास होता है अरावली रेंज, क्वेश्चन पूछे जाए गए हैं इस पे, तो ये आपको याद रखना है। ये गुजरात से स्टार्ट होता है, याद रखना, it extends from Gujarat to Delhi. यहाँ पर अगर मैं इसको इस तरीके से बना लूँ, ये गुजरात है और यहाँ पर जाऊँ तो ये दिल्ली है, तो ये गुजरात से दिल्ली इसका एक्सटेंशन है। And it last and it and its last extension is Raisina Hills in Delhi. Question पूछा जाएगा कि रायसीना हिल्स कहाँ पर है, आपको बोलना है कि सर एक सेकंड, ये ऐसे यहाँ पर रायसीना हिल्स दिल्ली में है और ये गुजरात है, सपोज ये दिल्ली है और माउंटेन रेंज निकलता है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, गुजरात से स्टार्ट होकर कहाँ चला जाता है, दिल्ली में, और कहाँ तक इसका एक्सटेंशन कहाँ तक, गुजरात से तो निकलता है लेकिन ख़त्म इसका एक्सटेंशन कहाँ तक है, आपको बोलना है दिल्ली के रायसीना हिल्स के, ठीक है, रायसीना हिल्स तक है। क्वेश्चन पूछा जाए रायसीना हिल्स कहाँ पर, आपको बोलना है दिल्ली में। क्वेश्चन पूछा जाएगा अरावली हिल्स कहाँ से शुरू होता है, आपको बोलना है ये गुजरात से दिल्ली तक जाता है। And its last extension is Raisina Hills in Delhi over which Rashtrapati Rashtrapati Bhavan is located. आपको पता है राष्ट्रपति भवन आपको कहाँ कहाँ पर है, दिल्ली में। आपको बोला बोला जाएगा कहाँ पर है, आपको बोलना है रायसीना हिल्स में राष्ट्रपति भवन देखने को मिल रहा है। क्वेश्चन पूछा जाएगा इसमें, इस इस पैराग्राफ में आपको कोई पॉइंट छोड़ने की जरूरत नहीं, ये सभी एमसीक्यू फॉर्मेट पॉइंट्स ही हैं यहाँ पर।
ठीक है। फिर यहाँ पर गिर माउंटेन्स की बात करेंगे। डेफिनेटली जब अगर अब हम बात करते हैं अरावली रेंज जो है ये स्टार्ट गुजरात से होता है, तो इसमें कुछ इसमें माउंटेन्स भी होंगे ना, मतलब गुजरात में अगर ये रेंज स्टार्ट होता है दिल्ली तक जाता है, इसमें कुछ माउंटेन्स भी होंगे। एक माउंटेन जो है जिसको बोलते हैं गिर माउंटेन, याद रखना, आपको पता है गिर नेशनल पार्क गुजरात में है, गिर माउंटेन भी गुजरात में ही होगा। तो that means याद रखना इंपॉर्टेंट है Gir mountains, these are located in Kathiawar region of Gujarat. याद रखना काठियावाड़ गुजरात का एक रीजन है, वहां पर गिर माउंटेन्स हैं। This region is famous for Asiatic lions. K S में पूछा गया, एक एग्जाम में पेपर का एनालिसिस कर रहा था, एक एग्जाम में पूछा गया है कि जो हमारे पास एशियाटिक लायंस कहाँ पर देखने को मिल रहा है, आपको बोलना है गिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में या गिर नेशनल पार्क पे देखने को मिल रहा है, मतलब वो यहाँ पर सीधे गिर का पूछ रहा था, ठीक है। एशियाटिक वाइल्ड लाइन जिसको बोला जाता है गिर लायंस भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको इकोलॉजी एनवायरनमेंट में पूछ सकते हैं, ये आपको यहाँ से भी पूछ सकते हैं, ठीक है। आपको I hope Aravalli range समझ आएगा। सबसे पहला पॉइंट देखो, कीवर्ड क्या है, ये oldest mountain range in the world है, ये प्री कैम्ब्रियन पीरियड से बिलोंग करता है। तीसरा, इसको कंपेयर करो तो एपोलेशन ऑफ ऑस्ट्रेलिया यूएसए के साथ कंपेयर कर सकते हो। ये जो होता है ये प्रोसेस ऑफ इरोजन दिखाता है। ये जो है इसको रिलिक्ट रिलिक्ट माउंटेन बोलते हैं, इसको म्यूजियम ऑफ मिनरल्स बोला जाता है। <clears throat> अब क्यों बोला जाता है ये आपको याद नहीं रखना, बस इतना याद नहीं, म्यूजियम ऑफ मिनरल्स है। इसका एक्सटेंशन गुजरात से दिल्ली तक है, बस इतना आपको याद रखना है। और दिल्ली में एक माउंटेन है जिसको बोला जाता है रायसीना हिल, ठीक है, और वहाँ पर राष्ट्रपति भवन लोकेटेड है। चौथा मैंने बोला गिर माउंटेन्स, यहाँ पर ये कहाँ पर है आपको बोला काठियावाड़ रीजन ऑफ गुजरात में, किसके लिए फेमस है आपको बोला एशियाटिक लाइन्स, जो गुजरात लाइन्स जिनको बोला जाता है, गिर लाइन्स भी बोला जाता है इनको। I hope यहाँ तक ये बात आपको समझ आई होगी जो मैंने आपको बताया, <clears throat> ये आपको याद हुआ होगा I hope. Western Ghats की बात करें, वेस्टर्न घाट्स में हम आ रहे हैं, मैंने आपको बताया था वेस्टर्न घाट्स, ये मैंने जब आपको इंडिया का मैप ऐसे दिखाया था ना, वहाँ पर मैंने बोला था ये हो गया ईस्टर्न वाला पार्ट, ये ईस्टर्न घाट्स हैं, और ये वाला पार्ट जो है वेस्टर्न वाला। और मैंने ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट्स में आपको डिफरेंस भी बताया था क्या होता है, कौन कंटिन्यूअस होता है, कौन जो होता है कंटिन्यूअस नहीं होता है। वेस्टर्न घाट्स का भी मैंने बोला ये आपको टिप्स पे रखना है याद। Western Ghats are also called as Sahyadris, याद रखना, शया शया शयाद्रिस, ठीक है, शयाद्रिस याद रखना है, शयाद्रिस वेस्टर्न घाट्स को बोला जाता है। The Western Ghats extend from the mouth of river Tapi, ठीक है, mouth of river Tapi to the Cape of Kanyakumari. Western Ghats कहाँ से स्टार्ट होता है? रिवर तापी से लेकर आपको बोलना है कहाँ तक, आपको बोलना है केप ऑफ कन्याकुमारी, जिसको बोलते हैं केप ऑफ गुड होप। आपने सुना है Cape of Good Hope? Cape of Good Hope कहाँ का है, जरा मुझे कमेंट सेक्शन में लिखो आप, केप ऑफ गुड होप कहाँ का है, क्या वो अफ्रीका है, क्या इंडिया का है? ठीक है, इंडिया का जो कैप है, ये जो है ना, ये पोर्शन जो होता है, ये टिप जो होता है ना, ये वाला पोर्शन, इसको बोला जाता है कैप, याद रखो इसको कैप बोला जाता है, ये वाला पोर्शन जो होता है इंडिया का, इसको बोलते हैं कैप ऑफ कन्याकुमारी बोलो, या इसको बोला जाता है कैप ऑफ कैमोरिन भी बोला जाता है। याद रखो इंडिया का कैप जो है उसको बोला जाता है कैप ऑफ कैमोरिन, या इसको बोला जाता है कैप ऑफ कन्याकुमारी। और जो अफ्रीका का है, जो मैं अफ्रीका यहाँ पर बनाऊंगा, अफ्रीका ये बना लूंगा मैं यहाँ पर, सॉरी थोड़ा सा ये, एक सेकेंड, इसको क्या हो गया, हाँ ये अफ्रीका का जो है थोड़ा सा ये हो गया, अफ्रीका जो है ये वाला पोर्शन है, इसको बोलते हैं कैप ऑफ गुड होप, ये आपको याद रखना है, जब वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ेंगे वहां आपको सीखना है। अब यहाँ पर जो है याद रखना है इसको, इसका इसके डिस्टेंस कितनी है, वेस्टर्न घाट्स के डिस्टेंस कितनी है, इसका मतलब अगर ये ऐसे सिखाता हूँ मैं आपको, ये यहाँ तक है, ये यहाँ तक आ गया, इसका मतलब ये रिवर सपोज रिवर तापी है, यहाँ पर रिवर तापी मैंने आपको बताया भी था रिवर तापी के बारे में, रिवर तापी और नर्मदा के बारे में बताया था ना मैंने आपको। तापी से लेकर यहाँ से इसका एक्सटेंशन है और कहाँ तक कैप ऑफ कन्याकुमारी तक, यहाँ तक ये जो है ये पूरा जो है ये इसका एक्सटेंशन है और इसकी लेंथ कितनी है आपको बोलना है सिक्सटीन हंड्रेड किलोमीटर इसकी लेंथ है। किसकी, ये है वेस्टर्न घाट्स की। लेकिन वेस्टर्न घाट्स की हाइट कितनी है, एवरेज हाइट आपको बोलना है वेस्टर्न घाट जो है इसकी एवरेज हाइट ऐसे मैं बना रहा हूँ, इसकी एवरेज हाइट यहाँ पर अलग हाइट है, यहाँ पर अलग हाइट है, ओवरऑल एवरेज हाइट कितनी है इसको आपको बोलना है टू हंड्रेड मीटर्स है इस घाट की height. It is not a real hill range, ये याद रखो ये हिल रेंज नहीं है, ये घाट है। हिल रेंज और घाट में फर्क देखो, हिल रेंज और घाट में फर्क देखो, ये हिल रेंज है, ये घाट नहीं है। Rather it is a rift valley, rift side of the peninsular plateau. ये कौन सा साइड है, इसको बोलते हैं rift side of peninsular plateau. Question पूछा जाता है कि कौन सा rift side of peninsular plateau है, आपको बोलना है वेस्टर्न घाट्स को बोला जाता है rift side of peninsular plateau. ठीक है, जब आप रिवर्स पढ़ेंगे वहां पर हमें रिफ्ट वैली देखना देखना ही है, क्योंकि वहां पर मुझे बताना है आपको कि जो रिफ्ट वैली है वहां से फ्लो कौन होता है, तापी और नर्मदा जो रिफ्ट वैली के थ्रू फ्लो होता है और वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स होते हैं। एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन, यहाँ पर भी आप याद रख सकते हो और वहां पर मुझे रिवर सिस्टम में इसको डिटेल में बताना है जब मैं वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स को आपको डिस्कस करूंगा, मतलब पेनिनसुलर रिवर्स को भी डिस्कस करूंगा। देखो गाइस एक बात याद रखो, जैसे मैंने आपको नॉर्थ नॉर्थ का पेनिनसुलर सॉरी Physiography बताया ना नॉर्थ इंडिया का हिमालय के बारे में, इसी तरीके से मैं आज क्या बता रहा हूँ आपको, Physiography बताता हूँ किसका, बता रहा हूँ किसका, पेनिनसुलर इंडिया का। इसी तरीके से मैं बताऊंगा साउथ इंडिया का भी। एग्जैक्टली जब हम रिवर सिस्टम पढ़ेंगे, हमें रिवर सिस्टम नॉर्थ इंडिया का पढ़ना है, हमें रिवर सिस्टम पेनिनसुलर पार्ट का पढ़ना है, हमें रिवर सिस्टम ईस्टर्न पार्ट का पढ़ना है, हमें रिवर सिस्टम वेस्ट का पार्ट का पढ़ना है, हमें रिवर सिस्टम साउथ इंडिया का पढ़ना है। इसी ऑर्डर में हम चलेंगे। अरे बात समझ। तो क्वेश्चन आ जाएगा कि रिवर तापी और नर्मदा जो है ये किस किसका कौन सा रिवर है, क्या ये नॉर्थ हिमालयन रिवर है, क्या ये पेनिनसुलर रिवर है? आपको बोला नहीं ये पेनिनसुलर रिवर है, क्योंकि डेफिनेटली हम किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर, पेनिनसुलर इंडिया की ही बात कर रहे हैं। तो याद रखना the height of Western Ghats increase, sorry हाँ ये ये नहीं ये नहीं ये नहीं, ऊपर मैं भूल गया एक, हाँ तो क्वेश्चन पूछा जाएगा किस कहाँ से कहाँ तक, आपको बोला it is the rift side of the peninsular plateau. Most important point यहाँ पर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए जो मैं अभी बोलने वाला हूं, अब बोलने वाला हूं, the height of Western Ghats increases from north to south whereas the height of Eastern Ghats increases from south to north. मतलब समझो इसका, देखो क्या होता है इसका मतलब।
मैं बना रहा हूँ पेनिनसुलर, इंडिया इंडियन पेनिनसुलर मैंने बनाया और ये मैंने बनाया ईस्टर्न घाट्स। ये हो गया ईस्टर्न घाट्स, ये वाला पोर्शन ईस्टर्न घाट्स है और ये वाला पोर्शन वेस्टर्न घाट्स, ये आपको पता है। अब देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, मेरा कहने का मतलब, मैंने बोला जो वेस्टर्न घाट्स की हाइट है वो इंक्रीज होती है नॉर्थ से साउथ। मैं अगर बनाता हूँ, ये मैंने बनाया नॉर्थ से साउथ, ये ऐसे मैंने बनाया, फिर ऐसे मैंने बनाया, फिर ऐसे मैंने बनाया, फिर ऐसे मैंने बनाया। अब आप देखो मैं कहाँ से कहाँ तक आता हूँ, मैं कहाँ से, ये हो गया पेनिनसुलर, ये हो गया किसका, ईस्टर्न घाट्स मैंने बनाया नहीं, ये वाला ईस्टर्न घाट, ये वाला ईस्टर्न घाट है, ये पूरा जो है ईस्टर्न घाट है। अब देखो ये इसके हाइट यहाँ पर नॉर्थ, फिर किसकी तरफ आता हूँ मैं, साउथ की तरफ आ रहा हूँ, मतलब ये हो गया नॉर्थ इसका, ये हो गया साउथ। अब देखो साउथ, जितना मैं नॉर्थ से साउथ होता आता हूँ इसकी हाइट क्या होती है, बढ़ती जा रही है। यहाँ पर देखो सपोज यहाँ पर हंड्रेड मीटर है, यहाँ पर कितना है one hundred, one, one hundred twenty, one hundred thirty, one hundred forty, one hundred fifty. इसका मतलब साउथ में इसकी हाइट ज़्यादा है। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो ईस्टर्न वेस्टर्न घाट जो है उसकी हाइट क्या है, आपको बोलना है हाइट इंक्रीज होती है फ्रॉम नॉर्थ से साउथ जाते हो, नॉर्थ से साउथ जाते हो तो हाइट क्या होती है, हाइट इंक्रीज होती है किसकी, वेस्टर्न घाट्स की। बात करें ईस्टर्न घाट्स की, ईस्टर्न घाट्स की जाऊंगा मैं ऐसे में, सॉरी एक सेकंड रुको, मैं एक और कलर लगाऊंगा यहाँ पर। ईस्टर्न घाट्स में बनाता हूँ, ईस्टर्न घाट्स बना, ये क्या बोल रहा है, ईस्टर्न घाट्स की हाइट जो होती है वो इंक्रीज होती है फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ, ठीक है। लेकिन इसकी हाइट जब देखेंगे ये साउथ से नॉर्थ इंक्रीज होता है, ठीक है। यहाँ पर मैं देख रहा हूँ, अब कहाँ से कहाँ जा रहा हूँ मैं, मैं साउथ से जा रहा हूँ। यहाँ देखो ये साउथ से मैं ऐसे ऐसे जा रहा हूँ, ये हो गया साउथ वाला पार्ट, आगे मैं जा रहा हूँ नॉर्थ की तरफ। यहाँ पर देखो साउथ में हाइट कम है और नॉर्थ में हाइट ज़्यादा है। तो मुझे यहाँ पर क्या लिखना है नटशल में, मुझे लिखना है डब्ल्यू जी का मतलब वेस्टर्न घाट जो है, ठीक है, वेस्टर्न घाट से इसकी हाइट जो है, हाइट जो है वो इंक्रीज होती है कहाँ से कहाँ तक आपको बोलना है, फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ। ये हो गया एक। उसके बाद लिखूंगा मैं ईस्टर्न घाट, शॉर्ट नोट्स ऐसे बनाना होता है, हाइट जो होती है वो इंक्रीज होती है कहाँ से कहाँ तक आपको बोलना है, साउथ से नॉर्थ। ये सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए मैंने इसको येलो कलर से हाईलाइट भी किया हुआ है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर है, ये भी मैंने आपको डिफरेंस बताया था, Western Ghats are also more continuous than the Eastern Ghats. Western Ghat जो है वो क्या रहते हैं, वो कंटिन्यूअस होते हैं, और ईस्टर्न घाट्स कंटिन्यूअस नहीं होते, वो पार्ट्स में होते हैं, वो मैंने आपको बताया था आपको। There are several several hills located on Western Ghats. Western Ghats में कौन कौन से हिल्स हैं ये हमें समझना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर पूछा जाता है क्वेश्चन, ये आपको याद रखना है वेस्टर्न घाट्स में कौन कौन से हिल्स हैं। Nilgiri hills, Annamalai hills, Cardamom hills, याद रखो नीलगिरी हिल्स, अन्नामलाई हिल्स और कार्डमोम हिल्स, याद रखो Nilgiri hills, Annamalai hills, Cardamom hills, ये किसके हिल्स हैं आपको बोलना है, ये हिल्स हैं कहाँ के, ये हिल्स है वेस्टर्न घाट्स के, याद रखो वेस्टर्न घाट्स के। हम पढ़ेंगे नीलगिरी हिल्स के बारे में। Nilgiri hills, Nilgiri hills of India are block mountains. Question पूछा गया है कि नीलगिरी हिल्स कौन से माउंटेन्स है, आपको बोलना है ये ब्लॉक माउंटेन्स हैं। डिफरेंट टाइप्स ऑफ माउंटेन्स होते हैं, एक में एक इसमें से होता है ब्लॉक माउंटेन्स, आपको बोलना है ये कौन सा माउंटेन है, आपको बोलना है ये होता है block mountains, which are also known as blue mountains. तो याद रखना नीलगिरी हिल्स को ब्लॉक माउंटेन्स भी बोला जाता है, नीलगिरी हिल्स को ब्लू माउंटेन्स भी बोला जाता है। It lies in Tamil Nadu region and its highest peak is Doddabetta. Doda के जो लोग हो, डोडा के जो बच्चे होंगे ना, जो अभी पढ़ रहे हैं मेरे पास, देख रहे होंगे ये वीडियो, वही समझो आप, डोडा बेटा, डोडा का बेटा, ये कहाँ पर है? ये नीलगिरी हिल्स में है। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि नीलगिरी हिल्स जो है इसको कौन सा माउंटेन, ये कौन से टाइप ऑफ माउंटेन्स आपको बोलना है, ये ब्लॉक माउंटेन्स होते हैं। दूसरा आ जाएगा कि इसको दूसरा नाम क्या आपको बोलना है, ब्लू माउंटेन्स। देखो बी से ब्लॉक माउंटेन, बी से ब्लू कलर का mountain. It lies in Tamil Nadu region. Question है कि इस स्टेट में आपको बोलना तमिलनाडु रीजन में, और इसका हाईएस्ट पीक जो है that is डोडा बेटा, इसका हाईएस्ट पीक है, पूछा गया है। हाइट याद रखने की जरूरत नहीं है, बस इतना याद रखो आप। द फेमस टूरिस्ट प्लेसेस, ठीक है, कुछ टूरिस्ट प्लेसेस जिसको ऊटी नाम सुना होगा, बोलते हैं ना हम ऊटी जाएंगे अब घूमने के लिए, जनरली यही होता है कि ऊटी जाएंगे, मसूरी जाएंगे, नैनीताल जाएंगे। तो ऊटी है एक इंपॉर्टेंट फेमस टूरिस्ट प्लेस जो है, ये कहाँ पर है आपको बोले, ये नीलगिरी हिल्स के लोकेटेड है, नीलगिरी हिल्स पे ही लोकेटेड है। कौन सा? ऊटी, ठीक है। दूसरा पढ़ूंगा मैं Annamalai. Annamalai, the Annamalai hills are located south to the Nilgiri hills. मैंने क्या किया देखो, मैंने ऐसे बनाया, मैंने एक हिल बना लिया, मैंने इस हिल को इस तरीके से बनाऊंगा, ट्रायंगल बनाऊंगा मैं इसको। मैंने क्या लिखा, ये कौन सा था, ये नीलगिरी हिल था, ये नीलगिरी, एन एच लिखा मैंने, नीलगिरी हिल। अब नीचे आ जाऊंगा मैं एक और ट्रायंगल बनाऊंगा, मैंने एक और ट्रायंगल बना लिया यहाँ पर। इस ट्रायंगल को मैं क्या नाम रखूंगा, ए एच, अनामलाई हिल्स। ऐसे आपको मैप पे भी लिखना है। इसका मतलब ट्रायंगल रिप्रेजेंट करता है किसको, हिल को रिप्रेजेंट करता है। तो इसका मतलब जो अनामलाई हिल्स है ये साउथ है ना, ये देखो ये नॉर्थ वाला पार्ट है, ये साउथ वाला। अनामलाई हिल्स साउथ किसके साउथ में है, आपको बोलना है नीलगिरी हिल्स के साउथ में। मुझे यही पॉइंट समझाना था यहाँ पर, यही लिखा भी है यहाँ पर। The Anamalai hills are located south to the Nilgiri hills whose highest point is Anamudi. पूछा जाता है इसका अनामलाई का हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है, उसको बोलते हैं Anamudi, which is also the highest peak of Western Ghats. Western Ghats का भी अपना एक हाईएस्ट पीक है, उसको बोला जाता है कौन सा, अनामुडी जो है highest peak of Western Ghats. और highest peak of Nilgiri hills क्या है, Doddabetta. Highest peak Anamalai hills का क्या है, आपको बोलना है अनामुडी जो है हाईएस्ट पीक ऑफ अनामलाई है ऑफ इन, ठीक है। और ये अनामलाई जो है एक तो ये पूरे साउथ इंडिया का ये हाईएस्ट पीक है। आ रही बात समझ। एक तो इसको कंसिडर किया जाता है कि ये वेस्टर्न, ये अनामल अनामुडी जो है ये हाईएस्ट पीक तो है अनामलाई हिल्स का, लेकिन ओवरऑल इसको कंसिडर किया जाता है जो भी वेस्टर्न घाट्स है, वेस्टर्न घाट्स का भी हाईएस्ट पीक इसको माना जाता है। पूरे साउथ इंडिया का हाईएस्ट पीक जो है that is Anamudi, यही लिखा है ब्रैकेट में, of in entire South India, entire South India में। उसके बाद next is that is Cardamom hills. Cardamom hills का मतलब it is the southern most hill range in India. जैसे मैंने, मैं फिर से बना रहा हूँ, जब तक मैं आपको मैप्स में नहीं दिखाऊं आपको समझ नहीं आएगा। एक ट्रायंगल बनाई मैंने, दूसरी ट्रायंगल बनाई मैंने, तीसरी ट्रायंगल बनाई। ये triangle first triangle, second triangle, third, मतलब hill first, hill second, hill third. Hill first की बात करूंगा उसको बोला जाए नीलगिरी हिल्स, उसके साउथ में जाऊंगा। क्वेश्चन इस तरीके ऐसे स्टेटमेंट्स पूछे जाते हैं, डायरेक्ट आपको नहीं पूछा जाता। आपको पूछा जाएगा कि Annamalai, Annamalai sorry Annamalai hills are located north of Nilgiri hills. ये अनामलाई हिल्स आपको बोलना ही नहीं, ये गलत है, क्योंकि क्या है अनामलाई हिल्स कहाँ पर है, साउथ ऑफ नीलगिरी हिल्स है। उसके बाद पूछा जाएगा Cardamom hills are located south of Nilgiri hills. ये कार्डमोम हिल्स में, हाँ ये साउथ है नीलगिरी हिल्स के, ये नीलगिरी हिल्स का भी साउथ है कार्डमोम हिल्स, और अनम और ये अनामलाई हिल्स का भी साउथ है। क्वेश्चन पूछा जाएगा Anamalai hills are नॉर्थ ऑफ कार्डमम हिल्स, आपको बोलना ठीक है अनामलाई हिल्स नॉर्थ है कार्डमम हिल्स के। क्वेश्चन आएगा कि नॉर्थ के नॉर्थ सॉरी नीलगिरी हिल्स जो है ये नॉर्थ ऑफ कार्डमम हिल्स है, आपको बोलना हाँ ये नॉर्थ ऑफ कार्डमम हिल्स है। ऐसे स्टेटमेंट्स पूछे जाते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन इन स्टेटमेंट्स पे ही देखने को मिलेगा। फिर आप बोलते हैं सर ये क्वेश्चन कहाँ से आया, क्योंकि आपने आपको उसको इंटरप्रेट ही नहीं किया होता है मैप्स को, तो मैप से मैप को पढ़ के आपको समझ में आ जाएगा। Cardamom hills it's the southern most hill range. Question आएगा कि साउदर्न मोस्ट हिल रेंज कौन सा है। जब मैंने आपको ये डॉट बना, ये ट्रायंगल बना ली, दूसरी ट्रायंगल बनाई, तीसरी ट्रायंगल बनाई, तो डेफिनेटली इसके बाद तो वेस्टर्न घाट्स में है ही नहीं कुछ, तो यही तो बनेगा southern most part, southern most, the southern most hill range in India किसको बोला जाता है? कार्डमम। इसको, इसका, इसमें एक गैप है जिसको बोलता है शेन कोटा गैप, याद रखो शेन कोटा गैप जो है यहाँ पर लोकेट है। अगर ये याद भी नहीं रखोगे बट इतना याद रखो कि कार्डमम हिल्स, अना, नीलगिरी हिल्स के बाद अनामलाई आता है, अनामलाई के बाद आता है कार्डमम हिल्स, और कार्डमम हिल्स जो है साउदर्न मोस्ट पार्ट होता है, नीलगिरी हिल्स का डोडा बेट होता है हाईएस्ट पीक, और अनामुडी जो होता है ये अनामलाई हिल्स का हाईएस्ट पीक होता है, और ये जो होता है पूरे वेस्टर्न घाट्स का ये हाईएस्ट पीक होता है, या पूरे साउथ इंडिया का हाईएस्ट पीक होता है। आई होप यहाँ तक ये बात आपको समझ आई होगी। मुझे पहले मैप दिखाने दो, उसके बाद मैं मूव ऑन करूंगा किस तरीके से क्या करना है। एक सेकंड, गिर गिर रेंज तो आप देख सकते हो यहाँ पर, एक सेकंड रुको, हाँ ठीक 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 ठीक, ये हो गया जवादी हिल्स यहाँ के साउथ पेनिनसुलर, नीलगिरी हिल्स, अनामलाई। देखो यहाँ पर, हाँ यहाँ पर आप देख सकते हो जो, क्योंकि हम वेस्टर्न घाट्स पढ़ रहे हैं, हमें वेस्टर्न घाट्स के हिसाब से देखना है। मैंने सबसे पहले क्या बोला, सीरियल नंबर सेवन देखो ये क्या है, ये नीलगिरी हिल्स है। उसके बाद मैंने क्या बोला, एट पे देखो ये अनामलाई हिल्स है। उसके सॉरी एक सेकंड रुको, मैंने क्या बोला, नीलगिरी हिल्स, अनामलाई हिल्स और कार्डमम हिल्स। लास्ट पे देखो कार्डमम वाला, एक तो ये वाला देखो कार्डमम हिल्स, एक तो वाला आप देखो सेवन वाला और एट वाला। यहाँ पर देखो, देखो सेवन वाला ये है, एट वाला ये है, और कौन सा वाला ट्वेल्व वाला ये है। देखो ये वाले तीन, देखो फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये वाला देखो सेवन वाला देखो ये नीलगिरी हिल्स है। उसके बाद आप देखो कौन सा वाला किसका मैंने बोला था, अनामलाई हिल्स एट वाला देखो, उसके बाद ट्वेल्व वाला देखो कार्डमम, देखो ये एक ऑर्डर में है यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। और देखो ये साउथ साउदर्न मोस्ट हिल है, लास्ट पे सबसे लिखा है, तो कार्डमम हिल्स क्या है, साउदर्न मोस्ट हिल्स है। किसका साउदर्न मोस्ट हिल है, आपको बोलना है वेस्टर्न घाट्स का ये साउदर्न मोस्ट हिल है, या आप साउथ इंडिया का आप भी बोल सकते हो साउदर्न मोस्ट हिल है, ठीक है। क्वेश्चन आएगा कि फिर साउथ इंडिया का नॉर्दर्न मोस्ट हिल कौन सा, आपको बोलना है नाला मलाई हिल्स। ये मैं पढ़ाऊंगा ना आपको, क्योंकि ईस्टर्न साइड आ जाएगा, नहीं इंडिया के ईस्टर्न घाट्स वाला साइड आ जाएगा, इसलिए हम कल पढ़ेंगे ईस्टर्न घाट्स, इसलिए यहाँ पर मैं ये कल बताऊंगा, ठीक है। मैं आपको इसको रिवाइज करवाऊंगा, आपको याद हो जाएगा, कल ही मैं रिवाइज करवाऊंगा, ठीक है। तो कल हम इंशाल्लाह देखेंगे कि ईस्टर्न घाट्स क्या है और हम कंप्लीट करेंगे इसको, ईस्टर्न घाट्स को भी। फिर हमारे पास रहता है आइलैंड, हमारे पास रहता है कोस्टल रीजन्स और आइलैंड रहता है, ये कंप्लीट हो जाएगा आपका। और यहाँ से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो तीन या चार क्वेश्चंस आपको यहाँ से ही मिलेगा, जो मैं इन दो तीन दिनों में पढ़ाऊंगा आपको। I hope यहाँ तक आपको ये कंटेंट पूरा समझ में आया होगा। इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, मोर देन सफिशिएंट है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर आपको ज़्यादा ही शौक है फिर पढ़ लो, लेकिन जितना मैं बोल रहा हूँ आप ट्रस्ट रखो मुझ पर, मैं आप लोगों के साथ हूँ जब तक आपका एग्जाम हो जाएगा अच्छे तरीके से। आप टेंशन के बगैर रहो, सीरियस रहो पढ़ने के लिए, लेकिन टेंशन फ्री रहो। Thank you so much for watching me. Like, subscribe और कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट्स मेंशन करो। और कल का एक कमेंट मैंने देखा था, किसने माही कुछ माही भट्ट था उसका नाम, वो कमेंट मुझे बहुत ही बहुत ही अच्छा लगा। अभी तक जितने भी कमेंट्स मेंशन किए गए हैं इसमें चैट बॉक्स में, तो वो बहुत ही अच्छा था, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। शायद मैंने आपको शेयर भी किया था टेलीग्राम पे। Thank you so much for watching me.